वेल्कम स्टुडेंट्स स्वागत है आप लोग का और हम लोग बढ़ा रहे हैं हमारी यूनिट 3 को आगे जिसमें हमने लास्ट क्लास में देखा था फ्रिक्शन इजे नेसेसरी इविल जिसमें हम बात कर रहे थे और यहां पर जहां हमें फ्रिक्शन को रिडियूस करना है तो इसके लिए हमारे पास कुछ मैथर्स हैं जिसकी बात हम अल्रेडी कर चुके हैं यहां पर अब इसी यूनिट को आगे बढ़ाते हैं अगर तो हमारे पास नेक्स्ट सेग्मेंट आता है डाइनमिक्स ओफ सर्कु तो डाइनमिक्स ओफ सर्कुलर मोशन का मतलब है कि बॉड़ी को जब हम सर्कुलर पास में मूव करवाते हैं तो क्या-क्या उसके रिजन होते हैं और क्या-क्या फेक्टर्स वहाँ पर डैवलप रहते हैं उन्हीं के हम बात करेंगे तो इसकी शुरुवात होती है एक इंप अभी किसी motion में uniform motion में आती है तो उसकी tendency होती है हमेशा straight line में travel करने की this is the natural tendency of the body is to continue to be in a straight line motion on its own जैसे for example अगर आप किसी body को release करते हैं किसी height से वो नीचे गरती है तो आपने देखा हो औरका motion straight line होता है आप किसी ball को ground पर roll कर आते हैं वो भी straight line में जाती है जिगजग या करव पात में अपने आप मूव नहीं करती बॉड़ी क्योंकि इन कंडिशन में जहां पर आपको करव पात या जिगजग पात या चेंज इन डिरेक्शन क्रियेट कराना है वहाँ पर अचानक से एक इनर्शी डिरेक्शन की प्रॉपर्टी डेवलप होती है हमेशा रहती है बॉड़ी के साथ और वो बॉड़ी की डिरेक्शन में चेंज को अपोस करती है अगर आप चाहते हैं कि चेंज कराना है to provide change in direction जैसा कि circular motion में होता है या curve path में होता है we require some additional force which can adjust the value of inertia of direction inertia of direction को oppose करने के लिए हमें कुछ extra force के जरुद पड़ती है जिसको हम यहाँ पर कहते है centripetal force it should act on the body continuously यह लगतार body पर लगना चाहिए and its direction is always towards the center of circular path जैसे कि यह example है हमारे पास इसमें हमारे पास यह बॉल है जिसको एक string से बांद कर घुमाया जा रहा है तो यहाँ से hold किया होगा इसको और हम इसको खीच रहे हैं घुमा रहे हैं circular path में तो यह तभी हो सकता है जब यह tension इसमें develop हो रगी हो अगर आप कुछ ऐसी situation बना दो कि यहाँ पर tension develop नहीं है या आप यहाँ से इस wire को जहाँ से hold किया हुआ है इसको छोड़ देंगे तो आप जानते हैं ऐसे कि इसमें body circular path में नहीं गुमती बलकि tangent बना कर straight निकल जाती है तो यहाँ पर concept है कि यह body को circular path में घुमाने के लिए continuously body पर center के तरफ एक force होगा जो यहाँ पर tension के थुरू आएगा here tension T is providing the necessary force and that force is known as centripetal force centripetal force यह वो necessity है जो हमें circular path में body को move करवाने के लिए चाहिए क्यों चाहिए क्योंकि body के पास tendency है inertia of direction की उसके पास natural tendency है straight line में move करने की अगर आप उसकी direction को change कराना चाहते है then you have to apply some external effort in the form of push or pull यानि कि आपको एक force लगाना पड़ेगा यहाँ जो force हमें need होगी जिसकी direction change कराने के लिए उसको हम बोलते हैं centripetal force तो जैसे हमारे example में यह tension के through मिल रहा है अगर आप इसी को आप assume कर लो this is electron which is revolving around nucleus तो यहाँ positive charge nucleus इस electron को attract कर रहा होगा और वहाँ पर electric force आपका काम करेगा किसका centripetal force का इसी दरह से माल लेते हैं यह satellite है जो अर्थ के चारों तरफ घुम रही है इस center पर अर्थ रखी हुई है तो अर्थ gravitational force लगा कर इसको provide करेगी centripetal force जहां भी circular path होगा हमेशा हमा centripetal force होना ही है उसका source maintain करना ही है आपको अगर यह नहीं करेंगे तो body को circular path में maintain करना possible नहीं होगा क्यों नहीं होगा उसकी बात हम आगे करते हैं उससे पहले centripetal force की definition की बात करें तो it is the force necessarily required to bring a body in circular motion body को circular motion में रखने के लिए एक necessary force हमें जरुरत है जिसकी नाम है centripetal force formula होता है mass into centripetal acceleration और यह वही factor है जिसको हम लोग second unit के end में देख चुके हैं वह हमने देखा था body को जब भी हम circular path में घुमाते हैं then there is continuous change in direction अगर body uniform motion में भी है uniform circular motion भी बना रखा है तो भी body की continuous change in direction की वज़ा से body पर एक acceleration create होता है जिसका नाम है centripetal acceleration वही acceleration प्रोवाइड करता है centripetal force या आप कह सकते हैं कि centripetal force की वज़ा से ही acceleration create होता है तो f is equal to m into ac जिसमें ac का formula हमने प्रूफ किया था v square by r तो यह बन जाता है m v square by r या फिर r omega square था तो m r omega square और m v omega यह सारे formula हमारे centripetal acceleration के लिए है ऐसा unit tutor क्योंकि यह quantity है force आप चाहें तो यह expression पॉस करके note कर सकते है यहां से then this then this part and इसको आगे बढ़ा है तो quantity is vector direction this is very important direction is always towards center of the circular path आप देख रहे होंगे figure में यहां पर इस center के तरफ act करता है gravitational force हो, electric force हो, tension हो या और कोई source हो यह center के तरफ ही लगना ज़रूरी है center के तरफ होगा तब हम इसे बोलेंगे this is centripetal force अब इसकी जरुत क्यों पड़ती है क्योंकि एक pseudo यहां पर जो word लिखा गया है यह कहलाता है imaginary या virtual जो actually आप explain show नहीं कर सकते explanatory form में लेकिन यह act करता है क्या है centrifugal force it is that force और अच्छा कहें तो it is a pseudo force which acts on a body moving in circular or curved path due to its natural tendency to move in straight line path यह हम जानता है कि body की natural tendency है straight line में move करने की और इसी की वज़ा से उसमें inertia of direction आता है whenever some change in direction is observed by the body direction of motion जब भी हम body के लिए change कराने की कोशिस करते हैं या करवाते हैं तो body अपनी inertia of direction की property की वज़ा से एक pseudo force develop कर लेती है जिसकी कोशिस होती है it always act in the direction away from the center of circular path यह बाहर की तरफ लगता है और कोशिस करता है body को circular path से हटाने की क्योंकि circular path में continuously direction का change है inertia of direction इसको allow नहीं करना चाहता तो उसको एक जरुद है एक force की जो अपनी property अपनी natural tendency के वज़ा से gain करता है और body को circular path से बाहर निकलने की कोशिस करता है तो यही एक तरह से एक ऐसा force है जिसको balance करने के लिए हमें centripetal force की जरुद पढ़ती है क्योंकि centrifugal force को apply करने के लिए आपको किसी source की जरुद नहीं है यह body के natural tendency की वज़ा से हमेशा आएगा आप अगर इस centrifugal force को balance कर पाए which is done actually by the application of centripetal force then only the body can move in circular path otherwise centrifugal force will work and will bring the body out of the circular or counter path formula इसका भी वही है mv square by r m r omega square and m v omega ऐसा unit same बस फरकितना है कि यह outer direction में लगता है और इसको किसी source की जरुरत नहीं होती यहाँ पर इसको किसी source की जरुरत नहीं है यहाँ पर यह directly act करता है हमें centripetal force का source जरुर बनाना पड़ता है so that we can balance centrifugal force quantity vector है direction is always from away from the center of circular path तो अच्छा है तो इसको भी pause करके note कर ले आगे बढ़ाते हैं फिर अब यह कहां और क्यों इसकी जरुरत पड़ती है यह हम पहला topic लेकर चलते हैं leaning और bending of cyclist on a curved road hopefully आप सभी लोग cycle चलाना जानते हैं और यह भी जानते हैं कि जब भी आप किसी curve या turn पर आते हैं curve path या turn या circular track में अगर cycling कर रहे हैं या two wheel भी चला रहे हैं तो उस situation में body has tendency to always bend towards the center of that curved path from its vertical position in order to maintain his balance जो भी biker या cyclist है उसको अपनी vertical position से थोड़ा सा bend होना पड़ता है towards center of the curve path so as to maintain his balance उसका कारण यही है कि वहाँ curve path में घुमते ही centrifugal force act करने लगता है उसको balance करने के लिए centrifugal force चाहिए कैसे होता है उसको यहाँ समझ लेते हैं यह हमारा जो figure है यह indicate कर रहा है centrifugal देखेंगे यह cyclist है जिसका weight है नीची की तरफ यह blue line में दिखाए गया mg उसके against में balancing reaction है normal reaction R body circular path में घुम रही है curve path में घुम रही है और curve path में घुमने का मतलब है बाहर की तरफ centrifugal force होगा यहाँ अंदर की तरफ कोई source नहीं है without bending R is equal to mg balancing each other and no centrifugal force is there so the cyclist may fall down यह नीचे गिर सकता है अब इससे बचने के लिए cyclist को क्या करना है यह है हमारी situation आप देखेंगे उपर वाली figure से compare करेंगे अब की बाद cyclist R reaction के साथ थोड़ा सा bend हो गया vertical direction से theta angle पर इसके theta angle पर bend होने का फाइदा क्या हुआ weight तो नीचे की तरफ ही होगा हमेशा ground की तरफ mg लेकिन यह R अपने angle पर आ गया है और angle पर आने की वज़ा से यह vector quantity है इसको हम resolve कर सकते हैं centrifugal force as it is काम कर रहा है weight as it is काम कर रहा है पहले वाले कि इसमें R mg से balance हो गया था centrifugal को balance करने वाला कोई नहीं था अभी क्या हुआ है धियान से देखेंगे R को हमने theta angle पर resolve कर दिया तो theta angle पर resolve करके यह बटन गया horizontal component R cos theta और यह अंदर की दरफ क्योंकि R cos theta के साथ 90 रखना है और capital R को बीच में भी लेकर आना है दोनों component के तो R sin theta इधर ही बनाना पड़ेगा और आप देख रहे हैं यह circle है तो यह यहां कहीं center होगा center of circular path की दरफ R sin theta आया है and this will balance centrifugal force by acting as centripetal force यही बात हम यहां लिखने जा रहे हैं आप इस figure को pause करके draw कर सकते हैं तो हम यहां पर यही बात लिखने जा रहे हैं कि on bending or leaning by angle theta from the vertical the normal reaction R gets resolved as horizontal component is R cos theta it is balancing weight of the body यह R cos theta है यह weight mg को balance कर रहा है तो हमने equate कर दिया R cos theta is equals to mg and vertical component R sin theta it provides necessary centripetal force so vertical component will be centripetal force vertical component is R sin theta which is mv square by r दोनों equations का ratio करेंगे second by first तो R से R कड़ जाएगा sin theta upon cos theta 10 theta बनता है m से m कड़ जाता है और यह हमारा formula जाता है 10 theta is equals to v square by rg और theta is equals to 10 inverse v square by rg clearly यह पता चल रहा है कि theta radius के साथ inverse है जितनी बड़ी radius उतना theta कम जितना छोटी radius उतना theta ज्यादा velocity जितनी ज्यादा होगी angle उतना ज्यादा बनाना पड़ेगा velocity कम रखेंगे तो angle भी कम होगा जैसे अगर आपने bike racing देखी हो उनकी velocity बहुत ज्यादा होती है circular track में जब घुमते हैं तो उनको bend भी बहुत ज्यादा होना पड़ता है इतना bend होते हैं कि उनके जो knee है वो ground पर touch होने की situation में पहुँच जाते हैं और उससे बचने के लिए ही वो अपने knee guard बगएरा पहनते हैं तो यहाँ पर यह explain कर रहा है कि क्यों हमें centripetal force की ज़रुत पढ़ रही है arc resolve होकर r sin theta बनता है जो centrifugal force को balance करेगा इस case में circular path centrifugal है इस case में भी circular path centrifugal होगा क्योंकि यह body के natural tendency की वज़ा से आता है अब आपको centrifugal बनवाना होगा इसका source आपको create करना होगा इसको आप चाहें तो pause करके note कर सकते है बढ़ाते हैं आगे तो cyclist के case में तो कोई issue नहीं था लेकिन अगर यहाँ देखेंगे to find maximum velocity while rounding a level curve road cyclist के तरह हम four wheeler को bend नहीं कर सकते circular track पर यह आप जानते हैं ठीक है यह filmों में जरूर दिखा दिया जाता है कि four wheeler को two wheeler की तरह चला लेते हैं दो wheel पर बट practically यह possible नहीं है तो normal persons के लिए क्या करेंगे यहाँ पर problem होगी क्योंकि circular path है तो centrifugal तो होगा ही तो इस case में क्या होता है circular path है centrifugal obviously होगा r उपर की तरफ है mg नीचे balance हो जाएंगे एक दूसरे से लेकिन यहाँ पर एक force है जो काम करता है थोड़ा सा centrifugal force का और वो है friction वो cyclist के case में भी होता है पर उसको हम यह शो इसलिए नहीं करतें क्योंकि cyclist का weight बहुत जादा नहीं है तो friction की value भी effectively नहीं होती और दूसरा cyclist के लिए bend होना easy है यहाँ हमें depend करना पड़ेगा force of friction पर तो while moving along a level curved road यह term बहुत important है level curved road क्या मतलब इसका इस बात को हम आगे भी समझेंगे level curved road मतलब curved road होगी और leveled होगी बिलकुल horizontal होगी ऐसी situation में necessary centripetal force is provided by the force of friction due to which velocity cannot be beyond a certain limit एक ज्यादा level से velocity को आप उपर नहीं ले जा सकते क्यों नहीं ले जा सकते उसकी बात हम अभी समझते हैं फिलाल आप इससे pause करके note कर सकते हैं तो यहाँ पर problem यह है कि अगर आपने velocity बढ़ाई तो velocity बढ़ाने से centrifugal force बढ़ता है क्योंकि velocity बढ़ेट करता है तो जैसे आपको body को maintain करना है circular path में तो friction की value centrifugal से जादा होनी चाहिए या कम से कम उसके बराबर होनी चाहिए अगर कई situation ऐसी बन गई कि force of friction छोटा हो गया और centrifugal force बढ़ा हो गया तो यह centrifugal force गाड़ी को बाहर खीचेगा wheel अंदर की तरफ खीच रहे हैं और equal to force of friction बड़ा नहीं होना चाहिए तो mv square upon r is equals to f f को हम यहाँ पर friction laws of friction से mu r लिख लेते हैं r is mg m से m cancel किया हमें मिल गया v square by r lesser than equal to mu g तो v square का formula और v का formula under root of mu r g lesser than equal to lesser than में तो कितना भी काम हो सकता है but maximum कितना होगा यह equal to की situation में होगा तो यहाँ से v maximum जो निकल रहा है वो equal to of mu r g है जो इस बात को indicate कर रहा है कि v maximum is proportional to mu and proportional to root of radius also जितना ज़्यादा friction होगा road जितनी ज़्यादा rough होगी उतना velocity बढ़ा सकते हैं और जितना बढ़ा radius में आप ग्रूमेंगे उतना velocity ज़्यादा हो सकती है velocity अगर radius छोटी होगी तो velocity को भी कम रखना होगा जो maximum velocity permit करेगा वो इस formula से आएगा तो यह हमारा case है जहाँ पर हम four wheeler को overturning से बचा सकते हैं तो आप चाहें तो इसे pause करके note करेंगे और यहाँ पर यह जो formula आया है यह actually fruitful formula नहीं है practical case के साब से क्योंकि जब हम mu r और g की value रखते हैं तो v maximum बहुत बड़ी value नहीं आती तो ऐसे roads पर जहाँ turn एक दो turn आ रहे हैं वहाँ पर आप velocity फिल भी reduce कर सकते हो बट अगर कोई ऐसा track है कोई ऐसा path है जहाँ पर बार बार turn आ रहे हैं जैसे कि hill areas में आप देखेंगे तो बार बार turn बनते ही हैं वहाँ पर hill area में अगर आप v maximum की value इस pattern पर लेकर चलोगे तो value बहुत कम होगी और distance traveled given time के साब से given distance के साब से time taken will be very large क्योंकि velocity कम है तो इस बात से बचने के लिए या इसको manage करने के लिए क्या करते हैं यहाँ पर इस expression को हम इस value पर dependence हटा देते हैं और उसके लिए एक method यूज होता है जिसको हम कहते हैं banking of road क्या मतलब है इसका यहाँ पर bank का मतलब bend होने से है banking of road means it is the process of raising the outer edge of the road above inner edge जो road का outer edge होता है उसके comparison में inner edge के comparison में उस outer edge को उपर उठा देते हैं और इसके वज़े से road bend हो जाती है हम यह जानते हैं cyclist bend हो सकता है बट four wheel नहीं लेकिन अगर road को ही bend कर दिया जाए इस एज को उपर उठा देंगे यह edge नीचे रह जाएगा तो यह angle होगा और यह reaction R bend हो जाएगी इस तरफ जैसे कि cyclist के case में होई थी तो यही काम होता है यहाँ पर और इसकी वज़े से हुआ क्या due to banking of road every vehicle passing through the curved path gets necessary centripetal force due to resolution of its normal direction over the banked curved road तो कैसे होता है यह figure है अभी हम इसको समझ लेंगे उससे पहले इसको देख लेते हैं हम यहाँ क्या करने जा रहे हैं अब क्योंकि हमें banking की वज़ा से reaction मिल गई है reaction resolve हो गई है तो centripetal force भी काम कर जाता है यापर तो इसमें हमें friction पर depend होने की ज़रूद नहीं है यह वाला case है हमारा without taking friction into account actually friction काम कर रहा हो गए है आपर बट अभी फिलाल हम उसको consideration में नहीं लेंगे तो आप इससे pause करके draw कर लेंगे अब यहाँ पर हुआ क्या है देखेंगे weight mg नीची की दरफ centrifugal force तो बाहर हो गई reaction r theta angle पर resolve हो गई तो r cos theta उपर और r sin theta अंदर की दरफ r sin theta will balance centrifugal force by acting like centripetal force r cos theta will be balancing weight तो यहाँ पर वही बात है और यह same derivation आ जाती है horizontal component is r cos theta it is balancing weight of the vehicle so r cos theta is mg vertical component is r sin theta it is providing necessary centripetal force so vertical component is centripetal force and r sin theta z goes to mg square ratio लेंगे तो आप देखेंगे save formula develop हो जाता है वही formula है जो cyclist के case में था तो derivation में कोई ज़्यादा खास फर्क नहीं है figure का जरूर फर्क है इसका आप जरूर धियान रखें derivation आपके सामने है simple steps यह वो केस्टा जापर हमने friction को count नहीं किया लेकिन अब अगर friction को count करने लगें तो क्या होगा देखते हैं same figure है इसमें black वाले portion को अगर आप compare करेंगे तो वो यहाँ नहीं था यह additionally black वाला line से जो बनाया गया है यह है friction road और tire के बीच में इस तरफ होगा क्योंकि dragging outward है तो यह force of friction होगा road और tire के बीच में तो इसको हमने यहाँ transfer की angle पर दिखाने के लिए यह angle भी same रहेगा theta जितना angle यह है theta अब समझ रहोंगे alternate angle से आगया है और अगर यह force of friction theta angle पर है तो force of friction भी resolve होगा centrifugal बाहर centrifugal बाहर है weight mg यह blue वाला weight mg है नीचे की तरफ है और जो r cos theta है यह उपर आगया r को resolve करने के बाद और r sin theta अंदर की तरफ दूसरा जो force of friction था उसने भी theta angle पर resolution दिया और f cos theta और नीचे की तरफ f sin theta तो अब आप देखेंगे f sin theta mg के साथ add हो जाएगा same direction में है तो r cos theta को दोनों को balance करना होगा और r sin theta के साथ force of friction का component आ रहा है f cos theta यह centrifugal force provide करने में help करता है तो अब की बार centrifugal को और अच्छे से हम balance कर पाएंगे तो अगर हम यहाँ पर इसको split करते हैं तो due to banking of road by angle theta horizontal के साथ है theta तो normal direction r and force of friction gets resolved as कैसे कैसे हुआ है figure आपके सामने है pause करके draw कर सकते है आर्गो रिजॉल किया तो horizontal component r cos theta vertical component is r sin theta horizontal component f cos theta vertical component f sin theta तो body से free body diagram अगर हम बनाए fbd का मतलब यहाँ पर free body diagram है इसमें हम यह car को हटा देंगे हैं यहां से और इस point से सिर्फ forces की direction को show किया जाएगा तो forces की direction को अगर आप यहां से tally करेंगे तो यह मिलेगा आपको कुछ ऐसा यह रहा, road वगर हम सब हटा चुके हैं यहां से इस point पर r था, इसका भी अब कोई roll नहीं है क्योंकि r cos theta और r sin theta आ गया यह f था theta angle पर इसका भी कोई roll नहीं रहेगा क्योंकि अब f cos theta और f sin theta में लेने वाले हैं centrifugal अपनी जगापर, mg अपनी जगापर तो figure से clearly यह दिख रहा है यह figure हमें clearly यह बता रहा है कि जो r cos theta है, this is balancing f sin theta प्लस mg तो इससे हमने mg का formula बना लिया r cos theta minus f sin theta उसके बाद centrifugal force की बाद करेंगे तो यह f cos theta प्लस r sin theta से balance हो रहा है उसका formula mv square upon r रखेंगे equation आ रही है mg और mv square upon r का ratio लेंगे तो पहली की तरफ v square upon r g equation आपके पास आई गई है ratio में उपर और नीचे numerator और denominator दोनोंगे अब आपने cos theta से divide किया तो यह बन जाता है r sin theta upon cos theta यानि r tan theta f cos cos balance हो जाएंगे तो f बचेगा r cos cos balance हो गया r बचा और f sin upon cos 10 बचा तो यह expression v square by r g r tan theta plus mu r इसे upon में r minus mu r 10 theta है क्या कि हमने f की value को laws of friction से mu r लिग दिया r common लेकर cancel करेंगे तो यह हमारा formula आजाता है इसमें mu involved है अगर आप friction को consider नहीं करते हैं और यही formula हम without friction में prove कर चुके हैं यही formula आजाता है तो यह simple derivation है आप इसको भी pause करके note कर सकते हैं figure आप बनाई चुके होंगे यह portion है then this part free body diagram and derivations तो यह portion था हमारा dynamics of circular motion कहा है जिसमें हम हमारे topics को include कर चुके हैं इसको बहुत अच्छे से पढ़ना है important category है और बहुत सारी information यह हमें देता है तो इसी के साथ हम इस unit को ही पर complete कर रहे है मिलेंगे आप से अगली class में जिसमें आपके लिए लेकर आएंगे next concept next unit के तिल देल टेक केर गुद बाइ झाल